मोधी कैबिनेट में एक और बड़ा फैसला राश्टी जनसंख्या रिजिस्टर के अप्डेशन पर लगाई मुहर जीन के उईगर में मुसल्मानों पर पाकिस्तान की चुप्ती इम्रान पर शाहिद अप्रीदी ने उठाए सवार लोकायुक्त पुलिस ने इंदौर नगर निगम के बरखास्त बेरदार किया हमारा फिर सामने आई सरकार की अंदेखी पीडी अपका हजारों टंगी हो पारिश में भीगा और च्टापूर में नागरिक संसोधन कानूर के समर्धर में रैली प्रसाथा ने तेरा छात्रों को गिरफ्तार कर जेल विजा नमस्कार मैं हूं सत्यम शर्मा आप देख रहे हैं जब खबर विस्तार से देश में नागरिकता संसोधन कानूर और नेसनल रजिस्टर आफ सिटिजन्स को लेकर देश में राजनीती गर्माई हुई है इस बीच आज मोधी कैबिनेट की बैठक में एक और बड़ा फैसला ले लिया गया है मोधी सरकार ने राश्ट्री जनसं का इस्तमाल होगा केंद्रे मंतरी प्रगाश जावडेकर ने बताया कि जनगर्ना में किसी भी दस्तविस की जरूत नहीं पड़ेगी एंपियार से सही लाभारती को सरकारी योजनाओ का लाग मिल सकेगा कैबिनेट बैठक में एंपियार पर चल्चा की गई जिसके बाद इ कि आठ हजार तिन्सों पचास गाओं को इसका लाब मिलेगा राष्टी दन संख्या रजिस्टर में देश के हर नागरिक का लिखा रहेगा इस रजिस्टर में हर नागरिक को अपना नामदर्ज कराना आनिवारे होगा किसी भी इलाके में छे महीने से रहने वाले लोगों क को इस रजिस्टर में नाम लिखना होगा नैशनल पॉपुलेशन रजिस्टर यह पहली 2010 में कि यूपिया सरकार में शुरू हुआ और सारे लोगों का एक रजिस्टर बना और उसके कार्ड मन्मोन जी ने वितरित किये थे कि तो कि 2015 में इसका अपडेशन हुआ और अभी इसका पूरा एक बार ने क्योंकि हर दस साल के बाद यह करना है तो 2020 में तो इसमें कोई भी प्रूफ देने की जुरूत नहीं है कोई भी कागज देने की जुरूत नहीं है आपके सवालों को पहले भी जवाब देता हुआ कागा जाए ना बायोमेट्रिक है जो आप कोहोगे वही सही है क्योंकि जनता पर हमारा भरोसा है और इसलिए इसलिए यह जन्नकणना और नैशनल पॉपुलेशन रजिस्टर मैं देख रहा था अभी हमारी कैबिनेट मेटिक नहीं हुई कि इधर टीवी पर कुछ दिखने लगा मुझे वह सही नहीं है यह सभी राज्यों नी स्विकार किया है कि सभी राज्यों इसके नोटिफिकेशन निकाले हैं और सभी राज्यों में इसके कर्मचारियों के प्रशिक्शन के कारिकम चल रहे हैं पिछले 6-8 महिने से हर 10 साल के बाद ये होगा, 2010 में पहली दफा हुआ, UPA ने शुरू किया और इसलिए मनमौन जी ने उसके कार्ड बाटे तो एक National Population Register तैयार होगा, जो भी भारत में रहता है, उसकी गणना इसमें होगी. पाकिस्तान के प्रधानमंत्रि इमरान कान को ऊएगर मुसल्मानों को लेकर क्रिकेटर शाहिद अफरीदी ने घेरा है, आफरीदी ने लिखा है, उएगर मुसल्मानों पर हो रहे अत्याचार दिल दोरने वाले हैं, मैं पी-म इमरान खान से निवेनन करता हों कि वह इसके खि यही वज़ा है कि चीन में उईगर मुसल्मानों पर हो रहे जुर्म के बावजूद भी पाकिस्तान की औरसे से लेकर कभी कोई आपते नहीं ले गई भारत के आंतरिक मामलों में भी दखल देने से बाज ना आने वाला पाकिस्तान इस मुद्दे के अंतराश्टी इस्तर पर आज तक चुप है हाला कि अब चीन के उईगर मुसल्मानों को लेकर उसके रवएए पर पाकिस्तान के किर्केटर शायद अफरीदी ने आवाज उठाईए शायद अफरीदी ने चीन में उईगर मुसल्मानों के हालातों पर दुग चताती हुए पाक पीम इमरान खान पर भी निशाना साधा है अफरीदी ने एक ट्विट कर लिखा है उगर मुसल्मानों पर होई रहे अत्याचार दिल तोड़ने वाले हैं मैं पीम इमरान खान से निवेदन करता हूं कि वह इसके खिलाफ आवाद उठाए मुसलिम उमाहों को संगठित करने की बात करने में चीन में रहने वाले हमारे भाई बैन भी शामिल हैं अंतराश्टी इस तर पर चीन और पाकिस्तान एक दूसरे के बड़े सहयोगी के तौर पर पहचान रखते हैं पाकिस्तान ने चीन से करोन डॉलर का कर्ज़ लिया है इसलिए पाकिस्तान इस मसले पर अपना मुँ बंद रख नगरनेकम के बरखास्त बेलदार रियाजूल हक अंसारी के घर देव छाया अपार्टमेंट इसने हिलता गंश में कारवाई की यहां जाच के दौरान रियाजूल और उसके परिजनों के नाम से भवन भूखन और दुकान होने की जानकारी मिरी जिनकी कीमत करीब एक करोर स मकान निर्माना धिन है नहर शहवली कंपाउंड खजराना में बेहन के नाम पर मकान जेल रोड में एक दुकान जिसे बेच दिया क्या है इनकी जानकारी लगी तराशी की दौरान रियाज अंसारी के घर से इन अचल संपत्ती के साथ सोने चांदी के गहनों के साथ 50,000 रु से एक डस्टर कार और दो टुविलर वाहन भी मिले हैं रियाजल हक अंसारी के घर लोकाईट की कारवाई के बाद यह जानकारी सामने आई कि इंदोर नगर निगम आयुक्त आशीश सिंग ने 20 दिसंबर को ही बेलदार को बरखास कर दिया था उसने नगर निगम की छवी ध धुमिल करने के साथ अफसरों के खिलाफ बयानबाजी भी की थी सरकार की लापरवाही और अंदेखी के कारण पीडियाफ का हजारों टंगे हूं बारिश में भी गया है यह गया हूं मद्ध प्रदेश से आंद्ध प्रदेश भेजा जाना था अब कोई भी जवाबदार य हूं बारिश की भेट चड़ गया यह सोना लाख टंगे हूं छतरपुर जिले में खरीदी केंदर से भारत सरकार की एफसी आई ने खरीदा था जिसे रेल मार्ग से आंद्र प्रदेश भेजा जाना था लेकिन अचानक होई भारिश से यह हजारों टंगे हूं गीला हो गया लेकिन जब मीडिया को पता चला तो भारत सरकार के ठेकेदारों ने इस यहूं को बचाने के लिए पॉलेथिन की चागर डाले लेकिन तब तक पीडियाफ का गया हो पानी में तरवतर होकर गीला हो चुका था अब जिम्यदार अभिकारी इसा मामले से लापरवाही बरतने पर कारवाही की बात कर रहे है के अवैद कबजे हटाने की मुहिम शुरू कर दी है इस अभियान के तहट बैरागर में इम्रान सिटोरिये के माकान को तोड़ दिया गया है ग्राम बहटा के पास एतिहासिक टेक्री के पीछे सरकारी जमीन पर बनी डेरी को भी जेसीबी मशीन से धुस्त कर दिया गया है इम्रान सिटोरिये का माकान तोड़े जाने से लोग खुश नजा राए बैरागर में एस डियम मनोज उपाद्या एवं एस डियूपी दीपक नाया की अगवाई में पुलिस प्रशासन का दल ग्राम बहटा पहुचा यहां राजियन मेवारा की डेरी को हटाया गया अमला पहुचते ही इलाके में हरकम पमच गया नगर निगम की जेसीबी से एक घंटे में ही डेरी को जमी दोच कर दिया गया हाला की पास में सरकारी जमीन पर बनी जहुपडियों और पक के मकानों को छोड़ दिया गया S.D.M. अपाधिया ने बताया कि फिलाल माफिया इवाँ अपरादियों की और से किये गए कब्जे हटा जा रहे है दूसरे चरनल में टेकरी को भी अतिकर्मन मुक्ति किया जाएगा पुलिस की मौजूदगी में सादू वासवानी कॉलेज रोट पर इमरान साटूरिय के मकान का बाहिस्सा गण इवाम हतौरों की मदद से तोड दिया गया थाना प्रबावी शिपाल कुछवा के अनुसार इमरान इसी मकान से सट्टे की पर्चिया लिखता था इसका पिछले दिनों एक सोशल मीडिया पर वीडियो भी वाहिरल हुआ था इसमें खुले आम सट्टे की पर्चिया लिखी जा रहे थी तोड़ फोड के दौरान इमरान के रिष्टेदार विरूद करने पहुँच गए लेकिन पशासन ने ताला तोलने के बाद मकान दोस्त कर दिया बेरागार इवम खजूरी थाना पुलिस ने कुछ अन्न माफिया इवम अपरादियों के घरों को और संपत्तियों को भी चिन्नित किया है जल्दी उनके खिलाब भी कारवाई की जाएगी पकांजूरी स्कूल में सिक्षक की कमी के चलते चात्र संगठन ने तैसील दार्गों कलेक्टर के नाम ग्यापन सौपा और तत्काल सिक्षक उपलब्द कराए जाने की मांगी चात्र संगठन का कहिना है कि स्कूलों में सिक्षक की कमी की वज़े से चात्रों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है अगर स्कूलों में जल्द सिक्षक उपलब दिन नहीं कराए गए तो आंदोलन किया जाएगा सांकेर के पंखाजूर में शिक्षक की कमी की वज़े से चात्रों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है माधमिक में विध्याले एवन हाय सेकेंडरी स्कूल में लगभग 650 चात्र चात्र हैं जिनको पढ़ाने की जिमिदारी सिर्फ आठ शिक्षकों पर है Student Power of Unity संगठन ने प्रशाशन से विध्याले में शिक्षक उपलब्ध कराने की मांग की है तैसिलदार को कलेक्टिर के नाम ग्यापन सवपा चात्र संगठन का कहना है कि शिक्षक ना होने की वज़ह से चात्रों की पढ़ाए प्रभावित हो रही है प्रशाशन जल से जल स्कूलों में शिक्षक उपलब्ध कराए अगर जल्दी शिक्षकों की कमी को पूरा नहीं किया गया तो संगठन आंदोलन करने के लिए मजबूर होगा फिलाल वक्त हो चला है छोटे सेब्रिक का ब्रेक के वाप फिर हजीर होंगे आप देखते लिए दखन न्यूज ब्रेक के बाद आपका स्वाला था है रुप कर तेहंगली खबर क्यों चातर नागरिक संसोधन कानून के समर्थन में रैली निकालने के आरोप में अखिल भारती विद्यार्थी परिशत के दो च्छात्राओं सहित तेरा च्छात्रों को गिरफतार कर जेल भेज दिया गया चातर नागरिक संसोधन कानून के समर्थन में रैली निकाल कर ग्यापन देने जा रहे थे जबकि भोपाल में इसके विरोध में हुए प्रदर्शन में प्रशासन ने किसी को गिरफतार नहीं किया था चतरपुर के सिवल लाइन थाना चेत के डेरा पहाड़ी इलाके में आखिल भारती विद्यार्थी परशद ने नागरिक संसुधन कानून के समर्थन में रैली निकाली जिसके बाद पुलिस ने धारा 144 के उलंगन के आरोप में दो छात्राओं साई 13 छात्राओं को ग्रफतार कर जेल भीच दिया बताय जा रहा है कि एबी वीपी की छात्रिकाई के जिवा अपने संगठन मंत्री के साथ हातों में तक्तियां लेकर नागरिक संशुदन कानून के समर्थन में रैली निकाल कर गया पन देने जा रहे थे तब ही पुलिस और SDM को जानकारी लगी तो पहले उन्हें परशासन ने बिना अनुवती रैली निकालने से मना किया लेकिन जब वह नहीं माने तो पुलिस ने गरफतार किया और SDM कोर् अधियार्थी परश्यत के बच्चे लोग यह लड़के थे यह डेरा पाहडी पे एकटे हुए थे यह कि हम उसके समर्थन में नाग रिखता जो विदेयक कानून बना उसके समर्थन में तो मैं लोग कहने लगे कि भाई हम ग्यापन देंगे रैली निकालेंगे मना किया तं फिर भी जवरजस्ती निकालने की कोशिश की गई इनने ग्रफतार किया गया है इसमें ग्यारा बच जेंट्स हैं दो लड़क लेडीज हैं अभी एक से क्यावन एक सो अठासी के अंतरगत कारवाईयां की गई गया है और बीमार मा का हाल चाल लेने पहुंचे सेना के एक ज जवान से ना सिर्फ मार पीट की बल्कि उनकी गाड़ी भी तोड़ दी इन सब में पुलिस का लापरवाह रवेया सामने आया है पुलिस ने मदद मागने गए जवान के उपर ही केस दज कर लिया जवान ने नयाय के लिए मुख मंती कमलनास से गुहार लगाई है और दोश सेना के जवान अरुन कुमार गौतम के साथ मार पीट की गई पीडित जवान ने पुलिस पर लापरवाही और असमवेदन शीलता का गंभीर आरोप लगाया है अरुन कुमार गौतम थल सेना के नोसी पदपर फिरोजपुर पंजाब में सेवरत है अरुन कुमार गौतम ने देखरेक करने आए हैं तभी गाओं के बदमाशों ने उनसे मार्पीर की अबद्रता की और उनकी गाड़ी तोड़ दी जब वे शिकायत करने थाने पहुचे तो पुलिस ने उल्टा उन्हें एवं उनके सहयोगी लाल जी के शर्वानी को पुराने मामलों में गिरफतार कर ल और उन्हें कोई जानकारी लए हुचे तो मुझे बोले कि तुम खुद मुल्यी हो तो मैं बोला कि कौन सा मुल्यीन हमने कौन सा आपराद किया हैंने कि तुम基本上 से सलांगों 506, 427 और 34 इस धारा की तरद अपराद दर्ज है और तुम्हें इसे नहीं छूटोगे जमानत वाले को बुलाओ लाल जी साथ में थे लाल जी को भी बैठा लिया गया बोले कि तुम भी अफराद ही हो सब घटना इसलिए हुआ है चूकि मैं SDP साब को 20,000 रुपए नहीं दिया था 20,000 रुपए ना देने के कारण हम इस तरीके का परिशानी का सामना कर रहे हैं हमको ऐसे ऐसे प्रताडित किया जा रहा है कि मेरे फादर हास्पिटल में एडमिट है मेरे मां का तबियत खराप है, घर में कोई है नहीं और हम इस तरीके से बहुत तक्लीब में है आपना तक्लीब हम आप लोगों को अभी क्या बताएं कुछ कह नहीं सेकता उल्टा हमारे उपर कारवाई सर जबकि साव नमबर ने भी बताया कि नहीं सर उन्होंने ट्राली भी लगा रखा था और भीर काफी जमी हुई थी ये अकेले थी लेकिन फिर भी उनका भी कोई बात नहीं सुना गया था अरुन गौतब ने बताया कि गाउं के लोगों ने आम रास्ते पर अतिकर्मन कर रखा था जिससे आवागमन प्रभावित हो रहा था जिस पर प्रशाशन के सहयोख से अतिकर्मन हटवा दिया गया था जिस पर SGOP द्वारा बीस हजार रुपे की मांग की जा रही थी जिसे ना देने पर मुकदमे की धमकी दी गई थी वही नयाई के लिए जवान द्वारा धरना प्रदर्शन कर आत्म हत्या की जेतावनी दी गई है शिगायत पत्र के माध्यम से जवान ने मध्यपदेश मुख्यमंत्री ग्रहमंत्री सहित रवीवा पुलिस महानिरिक्षक को सौपा है तथा जाच कराकर दोश्यों के विरुद कड़ी कारवाई की मांग की है नगर निगम ने नगर पाली का निगम सिंग्रोली को सच्छता रेंकिंग में कीसवी रेंक लाने पर सफाई कर्मियों को समानित किया इन लोगों को सम्मान सवरूप शाल और प्रमान पत्र दिये गए इस मोगे पर महापौर ने नगर निगम कमिशनर और स्वच्छता कर्मियों को इसके लिए बधाई दी और स्वच्छता बनाए रखने के लिए जनता की सराना की स्वच्छता सर्वेक्षन रैंकिंग में सिंगरॉली नगरपाली कर्मियों को देश में 21 रैंक लाने पर नगर निगम द्वारा सफाई कर्मियों को शॉल और प्रमान पत्र दे कर समानित किया गया महापौर प्रेमवती खेरवार ने नगर निगम कमिशनर शिवेंदर सिंग और सफाई कर्मियों को इसके लिए बधाय दी महापौर ने कहा कि नगर निगम कमिशनर जब से यहां पदस्त हुए है नगर निगम का काया कल्प हो गया है पहले ओफिस में पबलिक अपने कारे के लिए आती थी तो कहती थी कारेयले ठीक धंक से नहीं बना है अब पबलिक का अनुभव अलग ही है पबलिक कहती है कि जब स सिंगरॉली का हो रहा है उसका श्रे सवचिता कर्मियों और यहां की जनता को जाता है युवा एक्ता परिशत के संस्थापक और समासेवी स्वर्गी सचिन दुएदी की याद में आजित ब्यूहर भाईया इस्मृती क्रिकेट टूर्नामेंट का समापन किया गया इस तौरान बड़ी संख्या में खेल प्रेमियों मौजूद रहे रिवा जले के पुरोना ग्राम पंचायत में युवा एक्ता परिशत के सौजन से चल रहे ब्यूवर भाईया इसमती तरहार किरकेट टूर्नामेंट का समापन हुगा समापन समारों में सरतरसं समासेवी ईश्वर सचिन दिवेदी की प्रतिमा पर अतितियों और खिलाडियों ने माल अर्पन किया कारकरम में युवा एक्ता परिशत के संग्रक्षक सचिन शर्मा ने अतितियों का स्वागत किया टूनामेंट का समापन कॉंगर्स के वरिष्ट निता और राजसभा सरस से राजमनी पटेल के द्वारा किया गया और उन्हें का सचन देवेदी उच्चे विक्तित के धनी और इमानदर युवा समासे भी थे आज भी हम ग्रामवासी उन्हें अपने दिलों में जिन्दा रखते हैं और उन्हें सदेव याद करने के लिए ग्राम इस तरी क्रिकेट टूनामेंट के आईजन को माद्यम मनाया है टूनामेंट में खिलाडियों को राशी देकर पुर्सकुत भी किया गया इस जोरान बड़ी संक्या में किर्केट प्रेमी मौजूद रहे गुनाशिवपरी संसदी सीट से भाजपा सांसद केपी यादा और उनके बेटे सार्थख यादों के खिलाफ अशोक नगर कोतवाली में जीरो पर केस दर्ज किया गया इसके बाद मुगावरी ठाने में विविन्द धाराओं में केस दर्ज किया गया जाती प्रमाण पत्त बनवाने में गलत जानकारी देने को लेकर ये केस दर्ज किया गया है प्रशाशन ने कुछ ही समय पहले बीजेपी सांसद और उनके बेटे का जाती प्रमान पत्र निरफ्श कर गिया था सांसद के पी यादव और उनके बेटे सार्था की यादव के खिलाव 2420, 120, 111, 182 के तहट केस्दर किया गया है लोग सभाद चुनाओं के दौरान केपी यादव जो तिरादिते सिंध्या को हरा कर सांसक बने थे फ्रिशाशन को भाज़िपा सांसक केपी यादव के खिलाब शिकायट साथ हुई थी शिकायट के अनुसास 2014 में यादव जोरा अपने बेटे को आरक्षन का लाप दिलाने के लिए वार्शिक आय क्रीमी लेयर आठ लाख रुपे से कम बताई गई थी जो गलत है इस घटना क्राम में बीजेपी सांसक के मामले पर बीजेपी ने उनका बचाव करते हुए कुछ सवाल उठाए है और एक को HDM नहीं कह दिया गलत है राजनेतिक प्रतिशोद की भावना से कांगरे सरकार लगाता हम काम कर रही है यह बदले की भावना से काम कर रही है परंपरा डाल रहे हैं देखते हैं प्रशाशन ने जांच में पाया कि यादव कीवा शिकाए 8,000 रुपे से ज्यादा है इस आधार पर साथथा की यादव वा उनके पिता के पिसिंग यादव दुनों का क्रीमी लेयर का जाती प्रमान पत्र मिरस कर दिया जया ताकि भविश में आरक्षन का लाब नहीं मिले आरक्षन का लाब क्रीमी लेयर जाती प्रमान पत्र के आधार पर मिलता है 8,000 रुपे से कम आए होने पर क्रीमी लेयर प्रमान पत्र मिलता है इस मामने में सांसर्थ की ओर से अभी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है सरकार का इस मामने में कहना है कि 711 की खिलाफ तबूत मिले हैं इसलिए उनके खिलाफ एक्शन लिया गया है के पी यादोजी के बारे में तो देखिए कि इसके बाद जो कानूनी कारवई जो अगली जो बनती है वो तो कानून तो अपना काम करेगा ठीक है और कानून को अगर पीछे हटना होता और कानून के रक्षकों को अगर का पीछे हटना होता तो वहां तक आगे कारवई नहीं होती अगर कोई फरजी सर्टिपिकेट होता है और वो सिद्ध हो जा चुका है जिसके बाद जो आगे की जो कारवई है वो अपने आप प्रापनाओं की विप्रीत होता है ताजा मामले में सांसत प्रग्या फ्लाइट में सीट के लिए लड़ ली जिस पर उन्हें अन्य यात्रियों से खरी-खरी सुनना पड़ी यात्रियों ने बेशर्म तक कहा मोदी जी ये कोई आम व्यक्ती नहीं है ये है भोपाल से आपकी पार्टी की सांसत प्रग्या सेंग ठाकुर दिल्ली से भोपाल आते वग जाहाज को साध्वी ने को भवन बना लिया जाहाज में कुरसी को लेकर साध्वी का पारा चड़ गया जरासी देर की यात्रा के लिए सांसत प्रग्या ने मिशन मोदी की हवा निकाल दी साध्वी को जाहाज में बैठने के लिए मनमाफिक कुरसी नहीं मिली यही विवाद का कारण बना मोदी जी आप खुद को प्रधान सेवा कहते हैं लेकिन आपके लोग आपकी भावना का मजा को उडाते हुए उसे तार- विमान में सीट को लेकर भीडी साध्वी प्रग्या सिंग ठाकुर का यात्रियों के साथ बहस का वीडियो सामने आया है जो सांसत साध्वी प्रग्या के हैंकार को दरशाने के लिए परियाथ है शोशल मीडिया पर इस बहस का जो वीडियो वाइरल हो रहा है उसमें एक महि कह रही है आप फैसला लीजिए आपका मैनेजमेंट कौन है यहां की प्रोफेशनिलिजम नहीं है इस पर साधवी प्रग्या जवाब देती हैं मैंने पहले ही बोल दिया मुझे अपनी रूल बोग दिखा दो मुझे बनेगा बैठते तो बैठूंगी नहीं बनेगा तो मैं च चर्म तक कहा पहले देख लीजिए इस वीडियो को जिसमें साध साधी प्रग्या मोधी और बीजेपी की भावनाओं के विपरेद कुरसी के लिए बहस कर रही है प्रफेशनल निजिए आपका प्लेन है नहीं है यह तो आप लिए प्रफेशनल निजिए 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 नहीं है यहाप है इनको कुछ करना चाहिए ना थौर्टी निजिए ना थौर्टी हमारे पास नहीं है आप तो आप तो जनता के प्रफिली ना आपको काम हमें परेशान करना नहीं है एक्जाक्टी अब अगी फ्राइट नहीं है फ्रस्ट क्लास अगर आपकी बजा से एक आदमी और भी परेशान हो रहा है आपको इस बात की शर्ब नहीं है कि 50 लोगों को तो आपको थीक लाइंगविज बोल रहा हूं आप से मैं बहुत इज़त से और प्रेम से बात कर रहा हूं आप इज़त से है कि शर्म करनी चाहिए जी बिलकुल शर्म बहुत अच्छा वर्ड है अपने बयानों के कारण कई बार बीजेपी की किरकिरी करवा चुकी सांसच साध्वी प्रग्या सिंग ठाकुर को इस बार जनता के गुस्से का सामना करना पड़ा एक यात्री तो बीजेपी सांसच से कह रहा है कि आपको शर्म नहीं है कि आप इस तरह का बड़ताव कर रही है इससे पहले स्पाइस जेट की फ्लाइट में सीट को लेकर साध्वी प्रग्या सिंग ठाकुर की क्रिव मेंबर से बहस हुई सीट की मांग को लेकर वे विमान में ही धरने पर बैड़ गे इस बीच यात्रियों ने विमान में साजवी प्रग्या के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और उनके वेवार की निंदा की। साजवी प्रग्या श्रनिवार श्राम को दिल्ली से स्पाइस जेट की उडान संख्या SG 2489 से भोपाला रही थी। विमान के अंदर उन्हें सीट नंबर 2A दी गई। सांसा चाहती थी कि प्रोटोकॉल के लिहास से उन्हें सीट नंबर A1 दी जा लेकिन ये सीट पहले ही दूसरे यात्री को दी जा चुकी थी। शाम साद बजे विमान राजा भोज एरपोर्ट पर लेंड हुआ। बोपाल के सभी यात्री उतर गए लेकिन साद भी नहीं उतरे ये विमान के अंदर ही धरने पर बैठ गए। इस पाइस जेट के स्टाफ ने भी उन से नीचे आने का अनुरोध किया लेकिन विन नहीं आ इस बुलेटन में फिलाल इतना ही आप देखते रहें दखल नूर्ट दखल आपके हत में संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कрист एक ताने बाने ता चंबल के बीड़ों से नकसलवादियो के गढ़ता जोपड़ी से महलों तक, ठेलों से मेलों तक, पक्दंडियों से सड़कों तक, गाउं से शेहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राज़्टीती से कूट मीती तक, दखन न्यूज, आपके हद तक आप देख रहे हैं दखन न्यूज